अच्छा सुनो, online shikshan में स्वागत है आपका। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना, और कर लिए है तो सब्सक्राइब कर दो, घंटी का बटन दबाना बिल्कुल मत भूलना, और जल्दी से नोटबुक लेके बैठ जाओ, साथ साथ नोट्स भी बनाना है, पेपर में अच्छे नंबर लाना है। तो चलो आज के टॉपिक की करते हैं धमाकेदार शुरुआत।
Hey guys, good morning. शिक्षण अधिगम की ये हमारी क्लास है, जैसे कि आप सभी जानते हैं, और हम पढ़ रहे हैं शिक्षण की नवीन विधाएँ या फिर उपागम। दोस्तों आज ये हमारा लास्ट क्लास होने वाली है नवीन विधाओं की, क्योंकि इससे पहले की सभी विधाएँ हम कंप्लीट कर चुके हैं। ठीक है दोस्तों, इससे पहले हम बाल केंद्रित शिक्षण विधि, क्रिया गतिविधि आधारित शिक्षण विधि, रुचिपूर्ण शिक्षण विधि, सहभागी शिक्षण विधि, दक्षता आधारित उपचारात्मक शिक्षण विधि, ये सभी हम पढ़ चुके हैं। आज हमारी लास्ट नवीन विधि है जिसका नाम है बहुस्तरीय शिक्षण विधि। तो दोस्तों यही हम जानेंगे और इसीलिए मैं आपको प्रिंटेड फॉर्म में ये सब चीज़ें लेके आई हूँ, जिससे आपको पता चले आज की क्लास कितनी महत्वपूर्ण है। आपके सामने स्क्रीन पर दिया गया है कि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में कितनी बार रिपीट हो चुका है। 2016 में भी यही क्वेश्चन पूछा गया था आपको, 2018 और 2017 में भी आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो आज की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको बहुत ध्यान से समझनी है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए करते हैं शुरुआत अपने पूरे ध्यान से पढ़ते हुए। ठीक है, हम पढ़ेंगे बहु शिक्षण या बहुकक्षा शिक्षण विधि। सबसे पहले जानेंगे ये क्या होता है, उसके बाद इसका अर्थ, परिभाषा, इसकी उपयोगिताएं, विशेषताएं सब कुछ जानेंगे। आप तसल्ली से बैठिए, अपने नोट्स बनाते हुए चलिएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए सबसे पहले जानेंगे इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी। तो दोस्तों, आज की बढ़ती हुई जनसंख्या तथा घटते संसाधनों के परिणाम स्वरूप बहुकक्षा पद्धति का जन्म हुआ। बहुकक्षा शिक्षण पद्धति एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें एक शिक्षक एक कक्षा को न पढ़ाकर कई कक्षाओं को एक साथ देखता है, अर्थात पढ़ाता है। क्या करता है? एक साथ सिर्फ एक नहीं, कई कक्षाओं को पढ़ाता है एक ही शिक्षक। ग्रामीण क्षेत्रों में स्थापित विद्यालयों में आज भी शिक्षकों की स्थिति अत्यंत दयनीय है। दयनीय क्यों है? क्योंकि बच्चे काफ़ी ज़्यादा होते हैं और उसके अनुसार शिक्षक बहुत कम होते हैं। तो उन्हें क्या करना होता है कि एक ही कक्षा में कई कक्षा स्तर वाले बच्चों को बैठाकर एक ही टीचर उन सबको पढ़ाता है। ठीक है दोस्तों, तो ग्रामीण क्षेत्रों में स्थापित विद्यालयों में आज भी शिक्षकों की स्थिति अत्यंत दयनीय है। अधिकतर प्राथमिक विद्यालयों में एक या दो शिक्षक होते हैं। सन 1986 में सर्वे के अनुसार 2870 प्राथमिक विद्यालय में एक शिक्षक तथा 32% प्राथमिक विद्यालयों में दो शिक्षक ही नियुक्त थे।
आज शिक्षा का प्रचार एवं प्रसार होने से नवीन शिक्षण बहु पद्धति बहुकक्षा शिक्षण का विकास हुआ है। ठीक है दोस्तों, इस तरह से इसका विकास हुआ। बहुकक्षा शिक्षण में शिक्षण द्वारा छात्रों के व्यवहार का अवलोकन किया जाता है तथा उनके व्यवहार में मंद गति का पता लगाया जाता है। साक्षात्कार से भी बालक की विभिन्न कठिनाइयों का पता लगाया जा सकता है। इसके लिए शिक्षक को बालक के आत्मीयता प्राप्त करनी होगी ताकि वह उससे खुलकर बात कर सके। तो ये तो थी इसकी ज़रूरत की बात कि किस तरह से इसका विकास हुआ, ज़रूरत कैसे पड़ी बहुकक्षा शिक्षण विधि को लाने की, ये इसकी उपयोग ज़रूरत के हिसाब से हमने देख लिया है। अब हम जानेंगे होता क्या है। ठीक है दोस्तों। दोस्तों मैं आपसे एक बात शेयर करना चाहती हूँ। मैंने बहुत बार देखा है कि बहुत से बच्चे क्या होते हैं कि शिक्षण अधिगम के नाम से ही घबराते हैं कि नाम ऐसा है तो पता नहीं अंदर कितना कुछ महान या इतना ज़्यादा पढ़ने को मिलेगा ऐसा। लेकिन आपको डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, सब चीज़ें बहुत नॉर्मल, बहुत आसान होती है। आप बस ध्यान लगा के पढ़ते चलिए, सब कुछ धीरे धीरे आपको समझ आता जाएगा। ठीक है, अगर आप पहली बार ऐसी कुछ ऐसा सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। मैं आपको बिल्कुल ज़ीरो लेवल से लेके चलूँगी, सब कुछ समझाऊंगी। आप बस विश्वास रखिए और अपनी तैयारी मेहनत के साथ कीजिए। ठीक है दोस्तों, तो चलिए जानते हैं बहुक्षेत्रीय या बहुकक्षा शिक्षण से क्या अभिप्राय है। चलिए देखते हैं। इस वैज्ञानिक युग में प्रत्येक क्षेत्र में विकास की प्रक्रिया प्रशस्त हो रही है, लेकिन जितना विकास हो रहा है उतनी ही नवीन समस्याएं भी जन्म ले रही है, चाहे वह सामाजिक क्षेत्र हो या राजनीतिक या फिर शिक्षण का क्षेत्र ही क्यों न हो। वर्तमान समय में शिक्षण के क्षेत्र में अनेक समस्याएं पैदा हो रही है, जिससे छात्रों की शिक्षा व्यवस्था उपयुक्त ढंग से नहीं हो पा रही है। इसी प्रकार की एक समस्या है विद्यालयों में बढ़ते छात्र तथा अध्यापकों की घटती संख्या। ठीक है, अब बात करेंगे, अब यहाँ पे बात आ जाती है कि अधिकतर प्राथमिक विद्यालयों में यह देखा गया है कि एक से पाँच तक कक्षाएं तो चल रही है, लेकिन वहाँ अध्यापकों की संख्या एक या दो से अधिक नहीं होती। कक्षाएं तो पाँच चल रही है, लेकिन अध्यापक सिर्फ या तो एक या फिर दो। ऐसी स्थिति में क्या होता है, शिक्षण हो पाना संभव नहीं हो पाता कि वो दो टीचर्स कैसे बार-बार क्ला-, पांचों क्लासों में जाए, उन सबको पढ़ाए, इस तरह से संभव नहीं हो पाता। तो इस समस्या के समाधान के लिए बहुश्रेणी शिक्षा विधि का, शिक्षण विधि का जन्म हुआ। ठीक है, अब हम जानेंगे बहुस्तरीय शिक्षण विधि का अर्थ, meaning of multi step teaching. तो बहु बहुस्तरीय या बहुश्रेणी शिक्षण विधि का अभिप्राय ऐसे शिक्षण से है जिसमें शिक्षक दो या दो से अधिक कक्षाओं के छात्रों को एक साथ बैठाकर उनकी वैयक्तिक रुचियों या इंडिविजुअल इंटरेस्ट, विभिन्नता, उपलब्धि, अभिरुचि, मानसिक परिपक्वता को ध्यान में रखकर शिक्षण कार्य करता है, जिसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, सभी छात्र अध्ययनरत रहते हैं तथा कक्षा का अनुशासन भी बना रहता है। ठीक है दोस्तों, आपको समझ आया? एक बार फिर से मैं रिपीट करती हूँ कि बहुशिक्षण विधि का क्या अर्थ है। इसमें क्या होता है कि एक शिक्षक दो या दो से अधिक कक्षाओं के छात्रों को एक साथ बैठाकर, एक ही कक्षा में बैठाकर उनकी व्यक्तिगत विभिन्नताओं, उनके मानसिक स्तर या उनकी रुचियों के अनुसार शिक्षण कार्य करता है। ठीक है, जिसके परिणाम स्वरूप क्या होता है कि सभी के सभी छात्र पढ़ते रहते हैं, अध्ययनरत रहते हैं और कक्षा का अनुशासन भी बना रहता है और सब पे अध्यापक नज़र भी रखता रहता है एक साथ में। ठीक है, अब देखते हैं कि उद्देश्य क्या था, बहुस्तरीय शिक्षण विधि को लाने का उद्देश्य क्या था, aim of multi step teaching method. चलिए एक एक कर इन्हें भी जानेंगे। बहुस्तरीय शिक्षण विधि के निम्नलिखित उद्देश्य है। कौन कौन से? सबसे पहला और सबसे ज़रूरी कि छात्रों के समय का सदुपयोग करना। अगर वे विद्यालय में आए हैं तो पढ़ने के लिए आए हैं, उन्हें बैठा के ऐसे ही एक जगह नहीं छोड़ देना है, उनको पढ़ाना है, तो उनके समय का सदुपयोग करना है। अगर वो अपना समय दे रहे हैं, विद्यालय आ रहे हैं, तो उनको शिक्षण दिया जाना चाहिए। छात्रों को उपयुक्त विधि से शिक्षण कार्य करना। ठीक है, अगला है शिक्षकों के अभाव में उत्पन्न समस्याओं का समाधान करना, विद्यालय परिसर में अनुशासन बनाए रखना और छात्रों का विकास रुचि एवं विभिन्नताओं के आधार पर करना, छात्रों में सृजनात्मक शक्ति का विकास करना, ये सभी क्या है, उद्देश्य है। शिक्षा शिक्षण प्रक्रिया को सुचारू रूप से चलाना, छात्रों को लोक संस्कृति, गीत, नाटक, लोकगीत, कविता पाठ आदि से परिचित कराना, छात्रों का मानसिक विकास स्वाभाविक रूप से कराना और छात्रों को पाठ्यक्रम में निर्देशित दक्षताओं में प्रवीण करना, ये सभी उद्देश्य होते हैं बहुस्तरीय शिक्षण विधि के। कौन-कौन से होते हैं कि छात्रों के समय का सदुपयोग करना चाहिए और अनुशासन बनाए रखने के लिए हम बहुस्तरीय शिक्षण विधि का प्रयोग करते हैं। उपयुक्त शिक्षण प्रणाली या विधि का प्रयोग होना चाहिए। जो शिक्षकों के अभाव की समस्या है उसको सो उसका समाधान करना चाहिए और क्या होना चाहिए, छात्रों की रुचि रुचि के अनुसार उनको अध्ययन करवाना चाहिए।
और साथ साथ शिक्षण शिक्षा प्रक्रिया को सुचारू रूप से चलाना चाहिए। ये सभी हुई बहुस्तरीय शिक्षण विधि का उद्देश्य, aims of multi step teaching method. दोस्तों, कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है कि बहुस्तरीय शिक्षण विधि जो है उसकी नीतियाँ क्या है या उसके सोपान क्या है, या फिर कह सकते हैं उसके कौन-कौन से स्टेप्स होते हैं। ठीक है, तो यही सब हम जानेंगे। क्या होता है बहुस्तरीय शिक्षण विधि की नीतियों को बनाना इसलिए आवश्यक है जिससे छात्रों में शिक्षा उद्देश्य पाठ्यवस्तु तथा पूर्व कक्षा स्तर के अनुरूप निर्धारित गुणों का विकास आसानी से हो सके। इन नीतियों के निर्माण करते समय तथा इनका व्यवहारिक रूप में प्रयोग के समय छात्रों की मनोवैज्ञानिक विभिन्नताओं, परिस्थितियों, रुचियों आदि को ध्यान में रखना आवश्यक होता है। तो कौन-कौन से स्टेप्स हैं जो हमें फॉलो करने चाहिए जब हम बहुस्तरीय शिक्षण विधि को अपनाते हैं? सबसे पहला और ज़रूरी है कि उपयुक्त समय सारणी का निर्माण करना, अर्थात पहले ही ये टाइम डिसाइड कर लेना कि कौन सी क्लास को कितना समय देना है। अगर हम एक कक्षा में ही पांच स्तर के बच्चों को, पांचवी तक के स्तर को के बच्चों को बैठा रहे हैं तो हमें पहले ही डिवाइड कर लेना है टाइम कि किसके हिस्से में कितना टाइम जाना है। ठीक है, तो उसे क्या बोलेंगे हम, उपयुक्त समय सारणी का निर्माण करना। दूसरे नंबर पे होता है प्रत्येक कक्षा से कर्मठ एवं उपयुक्त मॉनिटर का चुनाव करना। दूसरा स्टेप क्या होगा, जब हम डिसाइड कर लेंगे कि हमें कितना टाइम कौन सी कक्षा को देना है, फिर हमें ये देखना है कि प्रत्येक कक्षा का सबसे होशियार या सबसे लगन वाला बच्चा कौन सा है, हमें उसको चुन के उसको मॉनिटर बनाना है जिससे वो हमारी मदद कर सके, क्योंकि अकेला टीचर पांच कक्षाओं को नहीं संभाल सकता, इसलिए उसे मॉनिटर की हेल्प लेनी होगी। तीसरा स्टेप फिर हम क्या करेंगे, मॉनिटर का चुनाव करने के बाद छात्रों के द्वारा निर्मित अधिगम सहायक सामग्री का उचित रख रखाव, जो अधिगम सहायक सामग्री होती है उसका उचित रख रखाव करना है। ठीक है, जो वो अपनी कॉपीज चेक करवाने के लिए लाए हैं या कुछ भी हो सकता है उसमें, उन सब चीज़ों को सही से मेंटेन करके रखना है। चौथे नंबर पर आता है विद्यालय में छात्रों के स्तर के अनुरूप पुस्तकालय की भी व्यवस्था होनी चाहिए। छात्रों के खेलकूद, व्यायाम आदि की व्यवस्था भी ज़रूरी होनी चाहिए। छात्रों और शिक्षक की मिली जुली प्रक्रिया का निरीक्षण एवं पर्यवेक्षण करना चाहिए। छात्रों को संज्ञानात्मक एवं संज्ञानोत्तर ज्ञान की उपेक्षा न करना। अगर उनसे कोई गलती होती है तो उन्हें उसकी सज़ा नहीं देनी चाहिए, बल्कि अच्छे से उसको एक्सप्लेन करके फिर से समझाना चाहिए। दोस्तों, जब हम बहुकक्षा शिक्षण की विधि का प्रयोग करते हैं तो ऐसी बहुत सी समस्याएं हैं जो हमें फेस करनी होती है।
उनमें से कुछ आपके सामने है, आपके एग्जाम में बिल्कुल लिखने को आ सकती है। आप ज़्यादा से ज़्यादा पाँच लिखिएगा, उससे ज़्यादा नहीं। इनमें से आपको जो आपकी समझ आए वो रख लेना, इसलिए मैं सारी आपको बताऊंगी, ठीक है, सारी ही आपको समझाऊंगी। आपको जो अच्छी लगे आप उसमें से चुनिए, अपने नोट्स बनाइए, ठीक है दोस्तों। तो चलिए देखते हैं कौन कौन सी ऐसी समस्याएं हैं। बहुकक्षा शिक्षण में अध्यापक सभी विषयों पर ध्यान नहीं दे पाते, बिल्कुल नॉर्मल बात है, नहीं दे पाएंगे, इतने सारे बच्चे हैं, इतनी सारी उनकी पाठ्य वस्तुएं हैं, तो कैसे ध्यान दे पाएंगे प्रत्येक विषय पर वो। अगली समस्या क्या होती है, कक्षा कक्ष में अनुशासनहीनता बनी रहती है। कोई ना कोई बात करता रहेगा, कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें या घटनाएं होती रहेगी जिससे अनुशासन बिगड़ता है। आगे देखते हैं, अध्यापक को मॉनिटर पर निर्भर रहना पड़ता है, ये भी एक इसकी समस्या ही है। चौथी समस्या क्या है, एकल अध्यापक विद्यालयों में अध्यापक के आकस्मिक अवकाश पर जाने से विद्यालय की छुट्टी हो जाती है। अगर मान लिया पूरे विद्यालय में एक ही टीचर है और उसको भी अचानक से किसी ज़रूरत से छुट्टी लेनी पड़ जाए तो उस दिन का तो छुट्टी ही डिक्लेयर हो जाती है स्कूल की, सबकी ही छुट्टी हो जाती है। तो ये भी एक समस्या है, बच्चों की पढ़ाई का नुकसान होता है। अध्यापक कक्षा में उपस्थित सभी छात्रों पर ध्यान नहीं दे पाते। अध्यापकों को बहुकक्षा शिक्षण हेतु प्रशिक्षण नहीं दिया जाता है। ये बहुत बड़ी बात है कि इनको कोई प्रशिक्षण, अध्यापकों को कोई प्रशिक्षण अलग से नहीं मिलता है कि वो बहुकक्षा शिक्षण प्रणाली को किस तरह से प्रयोग में लाए। अध्यापक पर कार्यभार बहुत बढ़ जाता है और कक्षा कक्ष में संप्रेषण प्रक्रिया स्थापित नहीं होती। संप्रेषण का अर्थ क्या है, कम्युनिकेशन। हम पहली वीडियो में पढ़ चुके हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था ये भी। आगे देखते हैं, अध्यापक छात्रों को समझाने में सफल नहीं हो पाता, बहुत हद तक ऐसा होता है। और विद्यालय में कक्षा कक्ष एवं शिक्षा उपकरणों का अभाव भी बना रहता है। तो चलिए, अब जब समस्याएं आती है तो हम अध्यापक हैं, उनका समाधान ढूंढना भी हमारी जिम्मेदारी हो जाती है। तो किस तरह से हम उनका समाधान करते हैं वो भी आपके सामने मैं आपको बताऊंगी। तो दोस्तों, आपके लिए कुछ सुझाव है कि जब आप पढ़ाने जाए इस तरह की बहु शिक्षण प्रणाली का अगर आपको प्रयोग करना पड़े, हालांकि ये मैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ा रही हूँ, लेकिन अगर उसमें आपका जनरली भला हो जाता है तो उसमें दिक्कत वाली कौन सी बात है। तो आपको ऐसे ही समझना है, आपको हमेशा के लिए याद रहेगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि सबसे पहले कक्षा में जाने से पहले योजना बना लेनी चाहिए। क्या? शिक्षक द्वारा शिक्षण से पूर्व ही योजना बना लेनी चाहिए कि उसे कौन सी कक्षा में जाके क्या पढ़ाना है, उससे उसे डिस्टरबेंस क्रिएट नहीं होगा। और नैतिक शिक्षा तथा शारीरिक शिक्षा के लिए सभी छात्रों को एक साथ एकत्रित किया जाए।
अध्यापक की अनुपस्थिति में कक्षा को देखने हेतु मॉनिटर का चुनाव अवश्य करें। छात्रों को स्वयं करने के लिए देना चाहिए कार्य तथा मॉनिटर कक्षा का निरीक्षण करे। इस तरह से हमको मैनेज करके चलना है। वर्ग बनाते समय मंदबुद्धि एवं प्रतिभाशाली छात्रों का संयोग करें। ऐसा ना हो कि एक वर्ग बनाया, एक तरफ बिल्कुल मंदबुद्धि छात्र, एक तरफ प्रतिभाशाली, तो ऐसे दूसरे वाले डीमोटिवेट हो जाते हैं। तो क्या करना है, मिक्सअप करके बैठाना है उनको। फिर विद्यालय में कुछ ऐसे प्रोजेक्ट हो जिससे छात्र स्वयं कार्य में लगे रहे, ऐसे भी प्रोजेक्ट कुछ होने चाहिए। छात्रों को कक्षा में पढ़ने एवं लिखने का समय प्रदान किया जाए। शिक्षक छात्रों को सांस्कृतिक आयोजन में भाग लेने के लिए प्रेरित करते रहे। शिक्षक छात्रों की स्थिति का ज्ञान कराकर स्वयं की जिम्मेदारी का एहसास दिलाए। ठीक है दोस्तों, तो ये चीज़ें थी आज की हमारी इस क्लास में। आज हम पढ़ चुके हैं शिक्षण की नवीन विधाएं, जो हमारा टॉपिक है उस वो कंप्लीट हो गया है। आज कल से नए टॉपिक के साथ शुरुआत करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।
आशा करती हूँ आपको बहुत अच्छे से सब कुछ समझ आया होगा। दोस्तों, अगर कोई भी पॉइंट आपको नहीं समझ आया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख भेजिए और अगर आपके कोई भी सुझाव है तो हमारे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। और हमारे टेलीग्राम का ग्रुप नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप उसको ज्वाइन कर लेना। और फिर अगर आपकी कोई क्वेरी रहती है, मैं आपको अगली वीडियो में उसे ज़रूर एक्सप्लेन करूंगी। थैंक यू, अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए।